गौर करें, लगभग चार परसेंट तक का इजाफा इस समय बनता दिखाई दे रहा है, पाँच सौ इकतीस के लेवल्स देखे जा रहे हैं। कंपनी एक बायबैक लाने की तैयारी कर रही है। क्या जरूरत पड़ी है इस बायबैक की और साथ ही साथ बायबैक का क्वांटम क्या रह सकता है, क्या है ऑप्शंस कंपनी के हाथ? हमारे साथ यतिन जुड़ गए हैं इसी पर और डिटेल देने के लिए। यतिन बताइए।
देखिए, पेटीएम ने यस्टरडे एक्सचेंजेस को इन्फॉर्म किया कि ट्यूसडे यानी दिसंबर की जो तेरह तारीख है तभी एक बोर्ड बैठक होगी और ये बायबैक कंसिडर करेंगे। ऑब्वियसली बायबैक की क्वांटम और डिटेल्स जो है वो अगले हफ्ते आएंगी, लेकिन उसके पहले पहले स्टॉक में लगभग पाँच परसेंट की तेज़ी है। कहीं ना कहीं ये बायबैक को ऐसे देख के जोड़ा जा रहा है कि ये शेयर प्राइस की गिरावट को कंट्रोल करने के लिए इनिशिएट किया गया, क्योंकि कंपनी ने ऐसा कोई कैश फ्लो कमाया नहीं है या ऐसा मुनाफा कमाया नहीं जिसके जिसके बलबूते पे ये बायबैक हो रहा है। बायबैक हो रहा है, बैलेंस शीट पे पहले से ही काफ़ी कैश है और शायद ये स्टॉक प्राइस में जो आपको गिरावट दिख रही है, खास करके जो इशू प्राइस था इक्कीस सौ पचास रुपये का, उससे लगभग पच्चीस पचहत्तर परसेंट लुढ़क गया है शेयर और कहीं ना कहीं ये स्टॉक को सपोर्ट देने के लिए बायबैक इनिशिएट किया जा रहा है। तीन सिनेरियोज जो यूजुअली हम लोग देखते हैं बायबैक के समय, और कंपनी की जो फाइलिंग है उसके हिसाब से कंपनी का नेटवर्थ करीब तेरह हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए का था क्यू टू के अंत में, और अगर उसी को बेसिस बनाया जाए तो तीन सिनेरियोज के तहत मैक्सिमम बायबैक के अमाउंट्स हमने कैलकुलेट किए हैं। सबसे पहले अगर कंपनी 25 परसेंट ऑफ नेटवर्थ बाय करना चाहेगा जो आपकी स्क्रीन पे है, तो मैक्सिमम बायबैक साइज जो है वो लगभग चौंतीस सौ करोड़ के आसपास की होगी टेंडर रूट के के जरिए। हालांकि इसके लिए रेगुलेटरी अप्रूवल और शेयर होल्डर अप्रूवल जरूरी जरूरी होगा, नंबर वन। नंबर टू, अगर ये शेयर को सपोर्ट करने के लिए बायबैक किया जा रहा है तो ओपन मार्केट का बायबैक बेटर रहेगा, क्योंकि यहां आपको शेयर को सपोर्ट करने के मौके ज्यादा मिलेंगे। अगर ओपन मार्केट का बायबैक हो तो दो हज़ार करोड़ रुपए के आसपास का साइज हो सकता है, क्योंकि ये लगभग पंद्रह परसेंट ऑफ नेटवर्थ है और यहां भी आपको शेयर होल्डर अप्रूवल लेना पड़ेगा। लेकिन कंपनी के लिए सबसे वायबल ऑप्शन जो है वो तीसरा ऑप्शन है और एनालिस्ट मानते हैं यही शायद कंपनी इसी लाइंस पे आपको बायबैक करती हुई दिखाई दे सकती है। ओपन मार्केट का बायबैक, लेकिन नेटवर्थ का केवल दस परसेंट, क्योंकि नेटवर्थ का अगर दस परसेंट होगा तो इसमें कोई शेयर होल्डर अप्रूवल या रेगुलेटरी अप्रूवल्स की झिकझिक नहीं होती और कहीं ना कहीं ये सिंपलर रूट है। इसके जरिए लगभग तेरह सौ पचास करोड़ रुपए का मैक्सिमम बायबैक कंपनी इनिशिएट कर सकती है। तो अगर बोर्ड ने डिसाइड किया कि ओपन मार्केट का बायबैक करना है और जल्द से जल्द इनिशिएट करना है, तो शायद ये आखिरी ऑप्शन वायबल रह सकता है कंपनी के लिए। लेकिन ये सिनेरियो एनालिसिस है, जो जो औपचारिक कम्युनिकेशन कंपनी का आएगा या औपचारिक अनाउंसमेंट आएगा उसके लिए आपको अगले हफ्ते तक वेट करना पड़ेगा।
और यहाँ पर यह भी देखना होगा कि क्या प्रमोटर्स पार्टिसिपेट करेंगे यानी। और प्रमोटर में प्राइमरीली आप देखिए कौन है, विजय शेखर शर्मा के पास मिनिस्क्यूल स्टेक है, उसके बाद बाकी लोग अपना स्टेक बेचते हुए दिखाई दे रहे हैं। आ, तो लेट्स सी क्या डिटेल्स निकल कर आते, लेकिन जैसे यतिन ने कहा जो लास्ट ऑप्शन है यानी कि 1350 करोड़ का बायबैक, वो बिना किसी झिकझिक के होता हुआ दिखाई देगा और वो स्टॉक आज करीब बाईस पॉइंट बाईस रुपए की बढ़त पर ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। टेक्निकली कैसे पॉइज्ड है, क्योंकि एक तरफा गिरावट के बाद इस स्टॉक को संभलते हमने बीच में देखा था, क्या फिर चलेगा?
हाँ मैडम अगर चार्ट चार्ट पे देखो तो ये डाउन ट्रेंड का काउंटर है, इस पे बड़ा तेजी तो नहीं लग रहा है। जो न्यूज के चलते एक बाउंस बैक आ सकता है, जो 600 के आसपास इसको जो एक गैप एरिया भी है तो एक ट्रेडिंग मूव बन सकता है, बट then डायरेक्शनली अभी भी ये मंदी का ही काउंटर है, तो मुझे लगता है कि अगर बाउंस मिलता है तो उसमें एक बार एग्जिट कर लेना चाहिए, क्योंकि डायरेक्शनली इसका जो लॉन्ग टर्म के चार्ट अभी भी वीक है मैडम।
चार्ट्स अभी भी वीक है ऑफ कोर्स, सेंटिमेंट भी काफी बिगड़ा हुआ है जिस तरह से स्टॉक टूटा है हाल फिलहाल में। अब देखते हैं वो बायबैक का आंकड़ा किन लेवल्स, क्या प्राइस आता है, क्या क्वांटम आता है और कितना यहाँ किस रूट से दरअसल ये बायबैक कंपनी करने को तैयार रहती है। तो वो स्टॉक आज खबरों में तो रेडार पर।